Welcome viewers, तो एक बार फिर से हाजिर हूँ मैं आप सबके साथ। और आज की जो रेसिपी है वो SATTU ke ladoo की रेसिपी है। डाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है और पैन में मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच घी को ऐड कर दिया। तो घी को ऐड करने के बाद सबसे पहले हम घी को मेल्ट होने देंगे और जब ये एक बार ही मेल्ट हो जाए तो हम इसे पैन के अंदर इस तरह से प्रॉपरली स्प्रेड कर देंगे ताकि चारों तरफ घी अच्छे से फैल जाए। अब फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लिया है 200 ग्राम चने का सत्तू। फ्रेंड्स ये जो सत्तू होता है, ये जो चना होता है, चने को रोस्ट करने के बाद से इसको पिस के और इसका पाउडर तैयार किया जाता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने जो सत्तू इस्तेमाल किया है ये पैकेट में किसी भी परचून की दुकान पे या फिर किसी भी राशन वाले स्टोर पे बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है। तो यहाँ पे देखिए सत्तू को ऐड करने के बाद से मैंने इसे सबसे पहले घी में अच्छे से मिक्स किया है। और जब आप इसे मिक्स कर रहे हो तो फ्रेंड्स आपको ओवरऑल पूरे टाइम में आपको फ्लेम को लो रखना है। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको इसे लगातार चलाते रहना है, क्योंकि फ्रेंड्स सत्तू जो होता है वो पहले से रोस्टेड चने से बनता है। तो अगर हम इसे चलाएंगे नहीं तो ये इससे जलने की स्मेल आ जाएगी। तो फ्रेंड्स अभी देखिए जब हम इसे पहले भुनना स्टार्ट करते हैं तो ये हमें बिल्कुल सॉलिड दिखता है, लेकिन धीरे धीरे करके जैसे जैसे ये भुनने लग जाएगा तो ये बिल्कुल लिक्विड के फॉर्म में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये धीरे धीरे करके ये भुनना स्टार्ट हो चुका है और ये इसकी पहचान है कि ये सॉलिड से बिल्कुल लिक्विड में चेंज होने लगता है। और जब ये लिक्विड में चेंज होने लगता है तो हमें इसे चलाना भी बिल्कुल आसान हो जाता है और यही इसकी पहचान होती है कि अभी हमारा जो सत्तू है वो भुन चुका है। तो मैंने इसे लगातार आठ से नौ मिनट तक के लिए घड़ी के टाइम से इसे मैंने फ्राई किया है और ये बिल्कुल लिक्विड के फॉर्म में अभी ये हो चुका है, मतलब सेमी लिक्विड के फॉर्म में। अब हम इसे फ्लेम से हटा देंगे। फ्रेंड्स फ्लेम से हटाने के ठीक बाद में हमें इसके लड्डू नहीं बनाने। यहाँ पे आप सबसे पहले टेक्सचर देख लीजिए कि जब ये भुन जाएगा तो इसकी ये पहचान होगी, बिल्कुल ऐसे सेमी लिक्विड टाइप का टेक्सचर हो जाएगा। तो जब ये ऐसा हो जाए तो आप इसे फ्लेम से हटा दें और फ्लेम से हटाने के बाद से हमें इसे सेम पैन के अंदर इसे फैला देना है। अगर आप चाहें तो किसी दूसरे भी पैन में रख के इसे ठंडा कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे डायरेक्टली जो है इस तरह से एक बड़े पैन के अंदर पानी खोल दिया और जिससे ये बहुत ही जल्दी लगभग पाँच मिनट के अंदर ठंडा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए अभी ये जो है ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। फ्रेंड्स ध्यान रहे आपको इसे पूरा ठंडा नहीं करना है। अगर आपने इसे पूरा ठंडा कर दिया तो हम इसकी लड्डू नहीं बना पाएंगे। तो इसे थोड़ा सा ठंडा करना है। अब मैं इसमें dry fruits ऐड करूंगी, जिसमें मैंने क्रश किया हुआ Pista ऐड किया है, इस तरह से क्रश किया हुआ काजू ऐड कर दिया है और यहाँ पे मैंने क्रश किया हुआ बादाम ऐड कर दिया है।
साथ ही यहाँ पे हम अरोमा के लिए और टेस्ट के लिए यहाँ पे मैं थोड़े से खरबूजे के बीज ऐड करूंगी और अच्छी खुशबू के लिए हम यहाँ पे इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। अब मैंने फ्रेंड्स 200 gram Sattu के लिए मैंने यहाँ पे 150 ग्राम पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल किया। आप चाहें तो यहाँ पे बूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स जो चीनी है उसे आप बहुत ज़्यादा पाउडर ना करें, थोड़े से आप बड़े टुकड़े में कुछ चीनियां रह जाएंगी तो उससे जो बहुत ही क्रंची वाला टेस्ट लड्डू में आएगा और जिससे हमें लड्डू बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इस तरह से आप इसे मिला लें। और फ्रेंड्स आपको चीनी मिलानी है तो आपको मैंने पहले ही बोल दिया कि आपको इसे पूरी तरह से ठंडा नहीं करना, अदरवाइज चीनी इसके अंदर मिलेगी नहीं और चीनी की गुठलियां बन जाएंगी। तो अब ये थोड़ा सा गर्म है, मैं इसे अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लूंगी और मिक्स करने के बाद से आप इसे अपने मनचाहे शेप में लड्डू तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अभी हमारा मिक्सचर हो चुका बिल्कुल परफेक्टली रेडी। और यहाँ पे जो सत्तू का डार्क कलर था, यहाँ पे चीनी मिलाने की वजह से इसका कलर भी थोड़ा सा लाइट हो गया है। तो इस तरह हमारा जो परफेक्ट जो आटा है वो रेडी हो गया है। अब हम इसकी छोटी छोटी सी लड्डुआं तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, और इसके लड्डू तैयार करने में पहले इसका जो स्ट्रक्चर वो थोड़ा सा आपको रफ दिखेगा, लेकिन जैसे जैसे आप इस तरह से उसे हाथ में रोल करेंगे तो ये धीरे धीरे करके घी रिलीज होता है, जिससे इसका जो सरफेस होता है वो बिल्कुल स्मूथ बन के रेडी हो जाता है। और ये देखिए हमारे बिल्कुल परफेक्ट लड्डू यहाँ पे रेडी हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे जो सत्तू के लड्डू हैं ये बन के रेडी हैं। फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताएं। Thank you so much for watching. अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज।